हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे online learning platform Target Gurukul पर, और जहां हम आज बात करने वाले हैं द इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के बारे में। उसके अगर लेक्चर में हम आगे बढ़े उससे पहले हम लोग को एक आपको इन्फॉर्मेशन देना था रिगार्डिंग द सारथी बैच। आप लोग में से बहुत सारे लोग सारथी बैच में इनरोल्ड होंगे और जो नहीं इनरोल हैं और लास्ट समय में आप आपकी परीक्षाएं आ रही हैं, सेमेस्टर एग्जाम्स आ रहे हैं, तो उसकी प्रिपरेशन के लिए आप लोग को बहुत ज़्यादा हेडेक हो रहा होगा कि क्या करें क्या ना करें, अब तो लास्ट समय आ गया। तो उसके लिए आप चाहें तो हमारा सारथी बैच जो है उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। सारथी बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। जो बी एल एल बी के बच्चे हैं, B L L B first semester के पर्टिकुलरली, उनका जो भी पांच सब्जेक्ट बी ए का है वो अलग कंप्लीट कराया जाता है। साथ में जो एक पेपर है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का, वो आपको वो भी आपको कवर करवाया जाता है, और जो लॉ का पेपर है वो मेरे द्वारा आपको कवर करवाया जाता है, ठीक है। और इसकी अगर प्राइस हम बात कर लें तो प्राइस इसकी फोर नाइन नाइन है, ठीक है ना, चार सौ निन्यानवे रुपये। इसके साथ आपको क्या क्या मिल जाता है, video lecture and doubt session आपको मिल जाते हैं, स्पेशल WhatsApp ग्रुप मिल जाता है जिसमें आपको क्लास से रिगार्डिंग जो भी क्वेरीज है वो पूछ सकते हैं, previous year questions, model papers और पीपीटी तो आपको मिलती ही, थियरी पीपीटी आपको मिलती है, जिस पीपीटी से यहाँ पे पढ़ाया जाता है वही पीपीटी आपको मिल जाती है। अब इसको अब इसको आप परचेस कैसे करें या फिर इसको एक्सप्लोर कैसे करें, तो आप जो है Targetsemester, ऐसे Targetsemester एक यूट्यूब चैनल है उसको आप देख सकते हैं। वहाँ पे कुछ आपको डेमो लेक्चर्स मिल जाएंगे जिसके थ्रू आप समझ जाएंगे कि हमको क्या मिलने वाला है इसमें। और ये कोर्स परचेस करने के लिए आप Target Gurukul जो ऐप है उसको डाउनलोड कीजिए, उसमें वेरियस कोर्सेज के परचेसिंग ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। उसी जो है मेथड से आप परचेसेस को कर सकते हैं। अगर और कोई डाउट है, क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में हमारे लिख सकते हैं, आपको नंबर भी दे दिया जाएगा जहां से आप अपना कंफ्यूजन जो है वो दूर कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब इसी के साथ हम स्टार्ट करेंगे द इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का अपना नेक्स्ट लेक्चर। जो पहला लेक्चर है इसके रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ का, वो हमारे Target Gurukul ऐप पे अपलोडेड है। जो हमारे साथी बच्चे बैच के हैं इनरोल्ड, उनको वो लेक्चर मिल चुका है। और आज का कंसिडरेशन से रिलेटेड, ठीक है, कंसिडरेशन क्या है, और ये जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज चल रही है ये प्योरली प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे डिपेंड करती है, या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही यहाँ पे आपको सॉल्यूशन कराया जाता है।
जिसमें ना सिर्फ आपको क्वेश्चन दिखाया जाता है हिंदी और इंग्लिश में, बल्कि उसका पूरा पूरा सॉल्यूशन भी बताया जाता है कि आपको कैसे और किस तरह और क्या-क्या चीज़ उस क्वेश्चन में लिखनी है। क्वेश्चन समझना भी एक, अ, समझने का भी एक तरीका होता है, क्वेश्चन समझ के उसका आंसर लिखने का भी एक तरीका होता है, जिससे आप अच्छे मार्क्स जो है वो अपने सेमेस्टर में पा सकते हैं। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। <clears throat> क्वेश्चन क्या कह रहा है फाइव ए का कि व्हाट इज कंसिडरेशन, कंसिडरेशन क्या है, explain it essentials with help of suitable example. ठीक है, तो कंसिडरेशन आपने रिकॉर्डेड लेक्चर आपके पढ़े होंगे ऐप पे, जो नए बच्चे हैं वो सारथी बैच जब ज्वाइन करेंगे तो उनको दिख जाएँगे रिकॉर्डेड लेक्चर कॉन्ट्रैक्ट लॉ के। तो जो कॉन्ट्रैक्ट है, कॉन्ट्रैक्ट में कंसिडरेशन एक इसेंशियल चीज़ होता है, मतलब कंसिडरेशन, अ, कॉन्ट्रैक्ट बनाने के लिए एक कंसिडरेशन जो है इसेंशियल एलिमेंट्स के रूप में होता है। तो एक, अ, आपको सेक्शन 25 जो है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का, वो बोलता है कि without consideration there is a no contract. ठीक है ना, तो कंसिडरेशन जो है वो होना चाहिए हर एक कॉन्ट्रैक्ट में। और क्वेश्चन क्या है कि कंसिडरेशन विचार नहीं है, विचार यहाँ नहीं है, देखो प्रतिफल है, प्रतिफल, प्रतिफल क्या है, इसके आवश्यक अवयवों को उप-, उपयुक्त उदाहरण की सहायता से समझाइए। ठीक है, तो चलो पहले हम लोग समझ लेते हैं कंसिडरेशन क्या है, उसके बाद कहाँ कहाँ पे, मिनट, कहाँ कहाँ पे जो है इसकी डेफिनेशन को बताया गया है। तो अगर मैं बात करूं, ठीक, सेक्शन टू डी, जब आप, अगर आपके पास बेयर एक्ट होगा तो सेक्शन टू डी में जो है वो कंसिडरेशन को डिफाइन किया गया है of the Indian contract act में। ठीक है, आप चाहे तो उसको देख सकते हैं। अब प्रतिफल की परिभाषा या डेफिनेशन ऑफ कंसिडरेशन क्या है, according to Lord Denning LJ, consideration is the cardinal necessity of the formation of the contract. मतलब लॉर्ड डेनिंग एलजे के अनुसार अनुबंध के निर्माण के लिए विचार एक मूलभूत विचार नहीं, प्रतिफल। प्रतिफल जहां जहां विचार है वहां पे आप प्रतिफल लिखेंगे। तो अनुबंध यानी कि कॉन्ट्रैक्ट अगर बनाना है, कॉन्ट्रैक्ट के निर्माण के लिए प्रतिफल जो है उसकी मूलभूत आवश्यकता है। ओके, अगर कॉन्ट्रैक्ट का फॉर्मेशन आपको करना है तो कॉन्ट्रैक्ट फॉर्मेट, फॉर्मेशन करने के लिए, कॉन्ट्रैक्ट बनाने के लिए बहुत सारे इसेंशियल चीज़ें होती हैं, उसमें से एक महत्वपूर्ण जो तत्व है वो है कंसिडरेशन, प्रतिफल। तो without consideration there is a no contract. ठीक है, या फिर ऐसा भी बोल सकते हैं without consideration the contract is void. बिना कंसिडरेशन के जो कॉन्ट्रैक्ट होता है, जो प्रति, वो अनुबंध होता है, वो शून्य होता है। ओके, चलो अब यहाँ पे ये लश, लश जे ने, ठीक है ना, लश जस्टिस ने क्यूरी वर्सेस मीसा केस 1875 में डिफाइन किया कंसिडरेशन को। कैसे डिफाइन किया? इन द फॉलोइंग वर्ड्स में। ओके, चलो कैसे डिफाइन किया उसको हम लोग अब देखेंगे। पहला तो ये बोलते हैं क्या कि a valuable consideration in the eye of law, a value of consideration in the eye of law may consist either in some right, interest, profit or benefit occurring to the one party or some forbearance and determinants loss or possibility given to uh, suffered or undertaken by other. अब यहाँ पे देखिए, जब भी कोई चीज़ आप किसी से लेते हो तो उसके बदले में उसको कुछ प्रतिफल देते हो ना। लेट सपोज आप किसी दुकान पे गए एक किलो आटा खरीदने या फिर पाँच किलो आटा खरीदने, पाँच किलो आटा आप कहोगे कि भैया आटा है, तो आपने ऑफर दिया, ठीक है, उसने बोला कि हाँ आटा है, ठीक है, तो कहोगे आप आटा दे दो, तो वो आपका ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया और क्या दे दिया आपको, आटा दिया। तो आपको अगर वो आटा दिया तो आटे के बदले में आप कुछ तो दोगे उसको, पैसा दोगे या प्रॉमिस करोगे कि आज दे देंगे कल दे देंगे, या उसके बदले में जो भी देना है कुछ तो देना पड़ेगा ना। अगर दोगे तो ही तो कॉन्ट्रैक्ट का फॉर्मेशन होगा। तो एक जो मैक्सिम है क्विड प्रो क्यू, मतलब समथिंग इन रिटर्न, जब भी कॉन्ट्रैक्ट करा जाता है तो उसके बदले में कुछ ना कुछ आपको मिलना चाहिए। अब ज़रूरी नहीं कि वो, वो जो प्रतिफल हो, वो जो कंसिडरेशन हो, वो किसी भी सिर्फ पैसे के फॉर्म में हो, वो किसी भी फॉर्म में हो सकता है। मान लो कि कोई, कोई किसी को उधार दिया है, पचास हजार या फिर एक लाख रुपए उधार दिया है, और वो उधार, उधार दिया है या फिर ऐसे ही दिया हुआ है और कहता है कि ठीक है भाई तुम अ, मुझे दे दो, मैं जो है तुम्हारे बच्चों को पढ़ा करके अ, अ, जो है वो तुम्हारा पैसा चुका दूँगा। तो यहाँ पे क्या है भाई, यहाँ पे कुछ कंसिडरेशन हो रहा है ना, वो सामने वाला व्यक्ति पैसा दे रहा है तो उसके बदले जो दूसरा व्यक्ति है वो क्या दे रहा है, सर्विस दे रहा है। तो ये भी एक तरह का क्या है, प्रतिफल है। ओके, तो चाहे तो तुम सर्विस दे करके प्रतिफल कर दो, चाहे तो तुम पैसे सामान के बदले में पैसे दे दो, ठीक है, या किसी भी फॉर्म में कंसिडरेशन हो सकता है। समथिंग इन रिटर्न अनुबंध में होना, कॉन्ट्रैक्ट में होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। उसके बिना जो अनुबंध होता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है, वो वॉइड होता है, शून्य होता है। ओके, चलिए आगे देखिए जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, क्या कह रहा है, section two D, section two D of the Indian Contract Act defines consideration as follows. मैंने बोला ना कि सेक्शन टू डी में जो है वो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट के कंसिडरेशन डिफाइन है। क्या कहता है कि when at the desire of promiser, promiser promisee कौन होता है, ये मैंने आपको जो रिकॉर्डेड लेक्चर है आपके ऐप पे, उस पर पड़ी हुई है, तो उसको मैं दोबारा से नहीं बताऊंगी। तो when at the desire of promiser, promiser के डिजायर पे जब प्रोमिसी और any other person has done और abstain from doing और does or abstain from doing or promise to do or abstain from doing something, such act or abstinence or promise is called a consideration for the promise. अब देखो, चलो समझ लो प्रॉमिसर प्रॉमिसी, नहीं तो आपको ये कॉन्सेप्ट ही नहीं समझ में आएगा। प्रॉमिसर और प्रॉमिसी, ठीक है। The one who, the one who do offer, ऐसा व्यक्ति जो ऑफर देता है किसी को, ऐसा व्यक्ति जो ऑफर देता है किसी को, या ऐसा व्यक्ति जो किसी को प्रपोजल कुछ देता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, प्रॉमिसर कहते हैं। और वो व्यक्ति जि-, जिसको वो, अ, प्रपोजल दिया जाता है, ठीक है ना, मतलब इसको, अ, प्रपोजल दिया जाता है, उसको क्या कहते हैं, प्रॉमिसी कहते हैं। मतलब प्रॉमिसी के पास ये ऑप्शन होता है, मतलब, अ, अ, एक्सेप्ट कर लिया है तभी तो वो प्रॉमिसी है, तो प्रॉमिसी जो ऑफर को एक्सेप्ट करता है। तो प्रॉमिसर ऑफर देने वाला, प्रॉमिसी ऑफर एक्सेप्ट करने वाला व्यक्ति है। अब इन दोनों के बीच में जिस भी चीज़ का ऑफर और एक्सेप्टेंस हुआ है, उसके बदले में क्या एक दूसरे को कुछ ना कुछ जरूर मिल रहा होगा। एक को सर्विस मिल रहा होगा, दूसरे को, अ, मनी मिल रहा होगा, ठीक है, या कुछ भी हो सकता है, सामान के बदले सामान मिल रहा होगा, कुछ भी हो सकता है। तो प्रॉमिसर और प्रॉमिसी, प्रॉमिसर ऑफर लेके जाएगा तो ऑब्वियसली इस, इसके हित की बात होगी, ये अपना काम करवाने जाएगा, और ये अपना काम करवाने जब जाएगा या फिर किसी काम को करने के लिए, रोकने के लिए इसको जाएगा, तो इसके बदले में इसको कुछ देना पड़ेगा, और वो क्या है, प्रतिफल है, कंसिडरेशन है। ओके, चलिए अब इसके बाद एनालिसिस आप देख लीजिएगा, जो मैंने बताया है वही है। हम्म। अब यहाँ देखिए प्रॉमिसर के इच्छा के ही अनुसार काम होगा, एक्सेप्टेंस होगा, ऑब्वियस सी बात है। The promisee of any other person, तो प्रॉमिसी जो प्रॉमिस करेगा उसको वो निभाना पड़ेगा, ठीक है। अब पास्ट कंसिडरेशन भी होता है, जैसे मान लो कि आपने दुकान पे गया और पाँच किलो आटा लिया, <clears throat> ठीक है, तो आपने प्रॉमिस कर दिया कि मैं आज नहीं पे करूंगा, बाद में पे करूंगा, तो फिर पास्ट कंसिडरेशन, फ्यूचर कंसिडरेशन वाली भी बात होती है, और प्रेजेंट कंसिडरेशन जो अभी है, मान लो आपने पहले कभी लिया है और बोला है कि मैं आज दूंगा, तो वो क्या था, पास्ट कंसिडरेशन था। या पहले आपने किसी को कुछ उधार दिया होगा, आज उससे आप उसका वापस कुछ ले रहे हो, तो क्या है वो पास्ट कंसिडरेशन है, ठीक है। इसमें बहुत सारे केसेस हैं, लेमवेक, लेमवेक बनाम ब्रेथवेट का केस है, इसको आप देख सकते हैं, ठीक है।
चलिए एक मिनट, जो प्रतिफल है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो ये वाला पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ से देखिए ये कह रहा है कि there are following essential points in this regard, मतलब कि कंसिडरेशन के संबंध में कुछ आवश्यक या महत्वपूर्ण बिंदु हैं, और वो बिंदु क्या हैं देखो भाई। तो पहला तो कंसिडरेशन जो होना चाहिए मस्ट बी लीगल होना चाहिए, मतलब जो भी का जो भी प्रतिफल आप दे रहे हो वो क्या होना चाहिए, कानूनी रूप से वैध होना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं है कि ब्लैक मनी दे रहे हो, ऐसा नहीं है कि, कि कोई ऐसा चीज़ बदले में दे रहे हो जो प्रोहिबिटेड बाय लॉ है। ओके, नेक्स्ट बी, बी क्या कह रहा है कि consideration must be real, not illusory, uncertain और impossible, it must have some substantial value. और जो कंसिडरेशन है ना, जो प्रतिफल है वो वास्तविक होना चाहिए, ऐसा नहीं कि वो एक बस इमेजिनेशन है, ठीक है ना। अगर मान लो कि मुझे किसी से कुछ काम करवाना है तो मैं उसको ऐसा नहीं हूँ कि ठीक है तुम मेरा काम कर दो, मैं तुम्हें सपने में जो है वो ताजमहल दे दूंगा, तो ये क्या है, इलिजरी है ना, ये अनसर्टन है, इम्पॉसिबल है। या फिर मैं किसी से काम करवा लूँ और बोलूँ कि ठीक है तुम मेरा काम कर दो और जिस दिन सूरज जो है वो पश्चिम से निकलेगा तब मैं इस काम का पैसा तुमको दूंगी, तो ये क्या है, ये अनसर्टन हो ही नहीं सकता, इम्पॉसिबल है। तो ऐसी चीज़ें जो कभी होने वाली ही नहीं है या भ्रामक है या असर्टन है, असंभव है, ऐसे चीज़ के लिए कंसिडरेशन नहीं किया जा सकता, ऐसे चीज़ों का कंसिडरेशन नहीं किया जा सकता। ओके, चलो तो कंसिडरेशन देते समय ये, ये बात भी जो है वो ध्यान पे दिया जाना चाहिए कि इसेंशियल्स क्या क्या होते हैं। ओके, चलिए अब एक केस देख लीजिए, एक केस देखिए इंपॉर्टेंट, अनुराधा समीर वेंगोट, वेंगनानॉट बनाम एम, एम एस, एम एस वेंगनॉट में क्या हुआ था, 2016 का केस है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि याचिकाकर्ता की पत्नी के स्वास्थ्य और सुरक्षा का ख्याल रखना प्रतिवादी पति का कर्तव्य है। साथ ही याचिकाकर्ता के इलाज के लिए सुविधाएं मुहैया कराना पति का ही प्राथमिक कर्तव्य है। यह पति का पहले से मौजूद कर्तव्य है, बशर्ते पति के पास पर्याप्त साधन हो और वह उसकी देखभाल करने में अपनी भूमिका पूरी निष्ठा से निभा रहा हो। ठीक है, अब ये जो प्रिंसिपल है कॉन्ट्रैक्ट का, ये क्या होता है भाई, देखो शादी जो है शादी हस्बैंड वाइफ के बीच में होती है और हस्बैंड की जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने वाइफ के प्रति बनती है, तो ऐसा कंसिडरेशन वाला कोई चीज़ आएगा तो उसमें ऑब्वियस सी बात है कि भाई अगर शादी हुई है, आपकी वाइफ है, तो आपका क्या बनता है, ये कर्तव्य बनता है कि आप इ-, इस शादी में रहते हुए अपनी वाइफ का क्या करवाएँ, जो भी इलाज विलाज है वो मुहैया करवाएँ। तो ये इस, इसमें बोला गया था। अब advocacy of consideration, advocacy of consideration, अब क्या कह रहा है कि जो भी क्या कंसिडरेशन दिया जाता है उसकी पर्याप्तता को नापना जरूरी है। अब मान लो कि मेरे पास कार है, मेरे पास कार है, मेरे दोस्त के पास कार नहीं है, तो वो कहती है कि ऐसा है भाई तुम मतलब तुम्हारे पास जो है दो दो कार है, मुझे अपनी एक पुरानी वाली कार दे दो। मैं भी कहती हूँ ठीक है, दो दूसरे लोग को मैं दो लाख में दे दूंगी, ऐसा करो तुम तो चार दस हज़ार या डेढ़ लाख में ही मेरी कार ले जाओ, ओके। अब ये क्या हुआ कि कंसिडरेशन फिक्स नहीं है, किसी के लिए तो कुछ है, किसी के लिए तो कुछ है, लेकिन समथिंग इन रिटर्न होना चाहिए। मेरा सामान है, अगर मैं अपने सहमति से उसको पाँच रुपए में ही बेच दे रही हूँ तो भी वो प्रतिफल कहलाएगा। तो फिर क्या कह रहा है, एडुकेसी ऑफ कंसिडरेशन, यानी कि प्रतिफल की पर्याप्तता ये कैसे तय की जाएगी, प्रतिफल की पर्याप्तता कैसे तय की जाएगी। तो एक्सप्लेनेशन टू ऑफ सेक्शन 25 कहता है, सेक्शन 25 जरूर पढ़िएगा आप लोग कि without consideration the, the con-, uh, the agreement is void, ठीक है। चलो अब एक्सप्लेनेशन टू क्या कहता है, an agreement to which the consent of the promisor is freely given is not void merely because the consideration is inadequate, but the inadequacy of the consideration may taken into account by the court in determining the question whether the consent of promisor was freely given, ठीक है। अ, सेक्शन 25 का, अ, एक्सप्लेनेशन टू ये कहता है कि ये जरूरी नहीं कि जो है प्रतिफल वो कितना हो, लेकिन कुछ होना चाहिए, ठीक है। लेकिन वो जो प्रतिफल, जैसे मैंने बोला ना कि मेरी कार है, मैं उसकी वैल्यू दो ह-, दो लाख रुपए लगाई हूँ, लेकिन मैं अपने फ्रेंड को उसको दस हज़ार रुपये में बेच देती हूँ, तो क्या सामने वाला मेरे ऊपर केस लेके आएगा क्या कि मुझे तो दो लाख बोल, बोल रही थी, इनको तो दस लाख बोल, दस रो-, दस हज़ार बोल रही हैं। तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। अगर मैंने फ्री कंसेंट से अपने, मतलब अपनी सहमति से उस कार को चाहे तो पाँच रुपये में बेचा हो चाहे दस रुपये में बेचा, लेकिन कुछ बदले में नाम मात्र का मैंने लिया हुआ है, तो इसके ऊपर क्वेश्चन खड़ा नहीं होगा। लेकिन हाँ, अगर कोई क्वेश्चन अराइज हुआ तो कोर्ट ये ज़रूर देखेगा इस मामले में कि क्या जो कंसिडरेशन क्या इतना, इतने रुपए की सहमति थी, ये क्या फ्रीली दी गई थी या नहीं दी गई थी, ठीक है ना। ये हो गया। चलिए।
अब इलिस्ट्रेशन देखिए, इलिस्ट्रेशन क्या कहता है भाई, ए अपना घर, ए अपना घर, अभी देखो A agrees to sell his house worth एक हजार फॉर टेन रुपीज। अब ए अपना जो घर है वो बेचने के लिए तैयार हो जाता है, एक हजार का घर है दस रुपये में बेचने के लिए तैयार हो जाता है, ठीक। Though the consideration is grossly inadequate, अब बिल्कुल एकदम अपर्याप्त है, जो कंसिडरेशन वो एकदम अपर्याप्त है, कहाँ एक हजार में कहाँ दस रुपये में, बिल्कुल अपर्याप्त है। The contract can not be set aside, लेकिन इस कॉन्ट्रैक्ट को सेट असाइड नहीं किया जा सकता, दरकिनार रद्द नहीं किया जा सकता इस, अ, अ, अनुबंध को, इस कॉन्ट्रैक्ट पे, किस ग्राउंड पे, that the inadequacy of consideration may be considered as an evidence that the promise was not freely given. तो इस ग्राउंड पे द-, हजार रुपए की चीज वो दस रुपए में बेच रहा है, तो इस ग्राउंड पे उस कॉन्ट्रैक्ट को शून्य घोषित नहीं कराया जा सकता कि जो प्रतिफल है वो बहुत अपर्याप्त है, बहुत कम है, अनलेस कि वो कंसेंट जो है, ठीक है, उस व्यक्ति से जिसका सामान है बेचने की, उसके ऊपर किसी तरह का जोर दबाव भय जो है नहीं बना करके उसकी सहमति ली गई हो, ठीक है ना। जब बनाई गई होगी तब तो ऑब्वियस सी बात है कि ऐसा प्रतिफल क्या होगा, सॉरी ऐसा कॉन्ट्रैक्ट क्या होगा, फिर प्रतिफल जो है दर दबाव में जहां लिया होगा वो शून्य हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो ये वाला देखो, valuable consideration and good consideration में अंतर क्या होता है। विचार नहीं है, प्रतिफल है, यहाँ पे प्रतिफल है, विचार नहीं है। Valuable consideration and good consideration में क्या अंतर होता है जरा देख लीजिए आप लोग। क्या कह रहा है, a consideration which is good but not valuable will not making binding promise. कह रहा है कि एक प्रतिफल जो अच्छा है, ओके, अच्छा है लेकिन मूल्यवान नहीं है, वह वादेगारी वादा नहीं करेगा। यह प्रतिफल वह प्रतिफल जिसका कानून की दृष्टि में कुछ मूल्य हो, मूल्यवान प्रतिफल कहलाता है। कानून की नज़र में किसी प्रतिफल का महत्व तब होता है जब वादा करने वाले को कुछ नुकसान होता है, चाहे वह नुकसान कितना भी छोटा क्यों ना हो। एक विचार जो सार्वजनिक नीति और नैतिकता का विरोध नहीं करता हो एक अच्छा विचार है। देखो प्रतिफल दो तरह के, एक है वैल्यूएबल जिसका, जिसका कुछ वैल्यू हो, रियल में कुछ वैल्यू हो, और एक होता है गुड कंसिडरेशन। गुड कंसिडरेशन मतलब ऐसा प्रतिफल जिसमें नैतिकता हो, जिसमें, अ, सार्वजनिक, सार्वजनिक जो है वो नीति के बारे में पब्लिक वेलफेयर के बारे में, मोरालिटी के बारे में बात की गई हो, ये गुड कंसिडरेशन में आएगा। और वैल्यूएबल मतलब मूल्यवान, कि वो उस प्रतिफल का जो है मूल्य कितना है, तो इसमें जो है वैल्यूएबल कंसिडरेशन जो है कोर्ट के द्वारा देखा जाता है। ओके, और साथ ही में गुड कंसिडरेशन भी देखा जाता है कि क्या जो आ, ये कंसिडरेशन है, क्या ये ऐसा कंसिडरेशन तो नहीं है जो मोरा ये पब्लिक एट लार्ज के खिलाफ जा रहा है या फिर गैर कानूनी है, ये भी कोर्ट को देखना पड़ता है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे देखो नेचुरल लव एंड इफेक्शन, ये जो फीलिंग वाला कंसिडरेशन होता है ये वैलिड नहीं होता है किसमें, तो कॉन्ट्रैक्ट में। कुछ एग्जांपल देख लो, जैसे जैसे कह रहा है कि A for a natural love and affection promises to give his son हजार रुपए। Here the consideration for the promise is good but not valuable and we cannot enforce this promise. However, if A puts his promise to be in writing and registered, then, then it it then the promise becomes binding under section 25 clause 1. अच्छा देखो, अब गुड गुड कंसिडरेशन और वैल्यूएबल कंसिडरेशन में डिफरेंस समझो। देखो गुड कंसिडरेशन क्या है, मान लो कि किसी के फादर हैं और बोलते हैं कि तुम जो है अच्छा मार्क्स लाओगे अपने सेमेस्टर एग्जाम में तो मैं तुम्हें दस हज़ार या एक हज़ार रुपये जो है वो दूँ, दस हज़ार मान लीजिए, दस हज़ार रुपये दूंगा, तुम्हें जो करना होगा वो करना। ये बोल तो दिया गया, लेकिन पास होने के बाद जो है उस बच्चा, वो बच्चा जो पास हो गया, पास होने के बावजूद भी उसके फादर ने उसको एक रुपया नहीं दिया। तो क्या वो बच्चा अपना काम तो कर दिया, लेकिन क्या वो बच्चा अपने पिताजी के द्वारा जो दस हज़ार वादा किया गया था वो नहीं देने के लिए केस कर सकता है? नहीं कर सकता है, ठीक है ना, क्योंकि वो जो है वैल्यूएबल कंसिडरेशन नहीं था, वो मेयर लव एंड अफेक्शन में किया गया प्रॉमिस था। ओके, चलिए, तो उसके लिए तो कोई केस वगैरह नहीं की, करा जा सकेगा मांगने के लिए कि हज़ार रुपये दीजिए ही दीजिए, आप प्यार से दे देते हैं तो वो अलग बात है। और वहीं पे अगर ए ने ए ने जो है वो लिख कर के प्रॉमिस कर दिया है, राइटिंग राइटिंग में उसको प्रॉमिस कर दिया है और उसको रजिस्टर भी करवा दिया, राइटिंग तो किया ही किया लेकिन रजिस्टर भी करवा दिया उसने कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के पास, तो फिर ये जो है ये प्रॉमिस बाइंडिंग नेचर का हो जाएगा। तब उसको अपने बेटे को या फिर जिसको भी वो बोला है उसको हज़ार रुपये देना ही देना पड़ेगा, और ये सेक्शन 25 क्लॉज 1 बोलता है। ओके।
चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट अब आ गया हमारा illusory. What do you mean by illusory consideration, मतलब भ्रामक, भ्रामक प्रतिफल से आपका क्या विचार है, भ्रामक प्रतिफल, ये आपका क्वेश्चन है। जैसे मैंने बोला ना कि जो भी प्रतिफल है वो अनसर्टन नहीं होना चाहिए, ठीक है, और, अ, इल्यूजरी नहीं होना चाहिए। तो इल्यूजरी पूछ रहा है कि इल्यूजरी जो प्रतिफल है, कंसिडरेशन है, वो क्या है। तो consideration must not be illusory, ये तो मैंने बता ही दिया कि अनसर्टन नहीं होना चाहिए, अनक्लियर नहीं होना चाहिए, इल्यूजरी नहीं होना चाहिए। इट मस्ट बी रियल, बिल्कुल वास्तविक होना चाहिए, ये इमेजिनरी वगैरह कुछ नहीं होना चाहिए। It should not have vague, मतलब ये धुंधला भी नहीं होना चाहिए, जो भी है क्लियर क्लियर होना चाहिए, सारी चीज़ें सर्टन होनी चाहिए और इम्पॉसिबल ऐसा कोई चीज़ नहीं होना चाहिए जो परफॉर्म ना हो सके कंसिडरेशन के रूप में। फॉर एग्जाम्पल देख लें, where A promise to find a treasure by a magic if B plays him, uh, pays him पचास हजार, this is illusory, uh, consideration and therefore contract not valid. क्या कह रहा है कि जहाँ ए जादू से खजाने ढूँढने का वादे करता है, ए कोई व्यक्ति और वो कहता है कि जादू से खजाना ढूंढ, ढूंढ सकता है, वो वादा करता है, यदि बी उसे पचास हजार का भुगतान करता है। अब ये क्या है, भ्रामक है, उसको गलत फहमी में डाल करके उससे पैसा लिया जा रहा है। अब मान लो कि किसी के पास आप गए और कोई व्यक्ति बोल रहा है ऐसा है तुम मुझे लाख रुपए दो, मैं तुम्हें, अ, जो है इस दुनिया का में सबसे ज्यादा जीने वाला इंसान बना दूँगा, अमर बना दूँगा, ठीक है, या फिर बहुत सारी शक्ति दे दूँगा, कुछ भी कह दो, या फिर जादू से मैं तुमको, अ, एक आदमी से औरत बना दूँगा, ठीक है। ये क्या है, इल्यूजरी है, भ्रामक है, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। तो ऐसा कंसिडरेशन, ऐसी बात के लिए किया गया कंसिडरेशन जो भ्रामक है, इल्यूजरी नेचर का है, वो कंसिडरेशन क्या होता है, स-, अ, जो है वो सही नहीं होता है और उसके बेस पे कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया जा सकता, ठीक है ना। वैसे इल्यूजरी, अ, कंसिडरेशन से किया गया जो भी आपका एग्रीमेंट है वो क्या हो जाएगा भाई, तो वॉइड हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ठीक है। तो बस ये छोटा सा है, इसको आप देख लीजिएगा, ज़्यादा इसमें नहीं पढ़ना है, ठीक है। अब इंडिया के पर्सपेक्टिव से कुछ देख लेते हैं कि भारत में जो भारतीय अधि-, अधिनियम है, भारतीय अनुबंध अधिनियम यानी कि इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, स्पष्ट रूप से नहीं कहता है कि प्रतिफल का कानून की नज़र में कुछ मूल्य होना चाहिए, लेकिन न्यायालयों ने इस बिंदु पर आमतौर पर अंग्रेजी कानून का पालन किया है। कहने का तात्पर्य है कि भारत में भी प्रतिफल कानून की नज़र में मूल्यवान होना चाहिए। देखो जो प्रतिफल है ना, ये ऐसा कहीं लिखा नहीं है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में कि वो जो है वैल्यूएबल नेचर का होना चाहिए, मूल्यवान नेचर का होना चाहिए, वो गुड, गुड, अ, कंसिडरेशन भी हो सकता है। लेकिन क्योंकि इंग्लिश, अ, अ, जो जितने केस लॉज हैं या फिर इंग्लिश लॉ वो फॉलो करते हैं सिर्फ और सिर्फ वैल्यूएबल कंसिडरेशन को, तो उसी, उसी को कंटिन्यू करते हुए हमारे यहाँ भी वैल्यूएबल कंसिडरेशन ही कंसीडर करा जाता है, माना जाता है। ओके, जिसकी वैल्यू हो, जिसकी कानून के नज़र में क्या हो, कुछ वैल्यू हो, वैसे ही चीज़ को कंसिडरेशन बोला जाता है। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको एक बार पढ़ लीजिएगा, आपका हो जाएगा। ठीक, एक मिनट, चलिए देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है ये question five A, a stranger to consideration can enforce in the contract. मतलब कि क्या प्रतिफल के लिए कोई अनु-, अजनबी अनुबंध लागू कर सकता है? तो, अ, ये स्ट्रेंजर जो है क्या इन्फोर्स करवा सकता है कंसिडरेशन? तो इसको मैं आपको एच डब्ल्यू दे रही हूँ, होमवर्क दे रही हूँ, इसको आप पढ़ के आइएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं जो है <clears throat> जो इम्पोर्टेंट है आपको। हाँ, ये इम्पोर्टेंट बहुत क्वेश्चन है, इसको आपको <clears throat> देखना चाहिए। कह रहा है कि what is the difference between Indian and English law with respect of consideration. मतलब भारतीय प्रतिफल में और अंग्रेजी कानून के प्रतिफल में क्या अंतर है। ठीक है, किसके नजरिए से? प्रतिफल के नजरिए से। तो चलिए हम देखते हैं इसको। Differences between Indian and English law regarding consideration. पहला क्या है? Under the Indian Contract Act, the consideration may proceed either from the promisee or any other person if it be done at the desire of the promiser. But under the English law, English law, the consideration must move from the prom-, promisee. In other words, English law, a stranger to consideration cannot sue although he is not a stranger to contract, but the Indian law, a stranger to consideration can sue provided he is not a stranger to contract. But both under the Indian law and English law, a stranger to a contract cannot sue.
अब यहाँ पे देखिए जो प्रतिफल दिया जाता है हमारे इंडिया में, मान लो कि दो पार्टी हैं, ए और बी, ए और बी, इन एक प्रॉमिसर है, एक प्रॉमिसर है और एक प्रॉमिसी है। हमारे इंडिया के कंटेक्स्ट से बात करें तो अगर, तो कंसिडरेशन में भी proceed either from the promisee और एनी अदर पर्सन। तो जो कंसिडरेशन है वो किसी के द्वारा जो है एक्सेप्ट किया जा सकता है। कंसिडरेशन जो है, मान लो ये प्रॉमिसर है, ये प्रॉमिसी है, ठीक है, तो मान लो कि बी नहीं उपस्थित है तो बी के जगह पे कोई और पर्सन जिस, जिसको बी ने ऑथोराइज किया है वो इससे कंसिडरेशन जो है, प्रतिफल का आदान प्रदान जो है वो कर सकता है। इन दोनों के तीसरे बीच में भी, मतलब इन दोनों के अलावा भी किसी तीसरे व्यक्ति के से प्रतिफल जो है वो हो सकता है, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट तो इन्हीं दोनों के बीच में रहेगा, ठीक। अब इंग्लिश लॉ में क्या है कि इंग्लिश लॉ में कंसिडरेशन भी सिर्फ और सिर्फ इन दोनों के बीच में होना चाहिए, तीसरा कोई नहीं आना चाहिए। सिर्फ इन्हीं दोनों के बीच में जो प्रॉमिस, अ, कंसिडरेशन है वो होगा, कोई तीसरा जो है सी नाम का यहाँ पे नहीं आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि, अ, इंडियन लॉ और इंग्लिश लॉ में क्या अंतर है। इंडियन लॉ में जो है कंसिडरेशन लेने के लिए प्रॉमिसी के बिहाफ पे कोई दू-, तीसरा जो दूसरा पर्सन है वो आकर के कंसिडरेशन ले सकता है या दे सकता है, जो भी डिसाइड हुआ। लेकिन इंग्लिश लॉ में सिर्फ कंसिडरेशन जो के बीच का जो भी काम है वो कौन करेगा, प्रॉमिसर और प्रॉमिसी ही करेगा। प्रॉमिसी के बिहाफ पे कोई और नहीं उसको लेने आएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे चार्ट भी बना दिया, चार्ट में आपको समझना आसान रहेगा। चलिए क्या कह रहा है चार्ट में, कंसिडरेशन में proceed either from promisee और एनी अदर पर्सन। कंसिडरेशन किसी के द्वारा जो है वो किया जा सकता है, चाहे वो प्रोमिसी जिसने एक्सेप्ट करा है ऑफर उसके द्वारा, अ, दे दिया जाए कंसिडरेशन या ले लिया जाए, और चाहे तो इसके बिहाफ पे किसी और पर्सन को भी कंसिडरेशन जो है वो दिया लिया जा सकता है। ओके, लेकिन इंग्लिश लॉ में consideration must move from promisee. तो कंसिडरेशन कहाँ से जाने चाहिए, कहाँ से कहाँ को, तो प्रॉमिसर से प्रॉमिसी को जानी चाहिए, कोई और तीसरा पर्सन इन्वॉल्व नहीं होगा। इंडियन लॉ में क्या रहा है, कंसिडरेशन में भी पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर। तो कंसिडरेशन जो है प्रतिफल पास्ट का भी हो सकता है, प्रेजेंट का भी हो सकता है या फ्यूचर का भी हो सकता है। ओके, लेकिन इंग्लिश लॉ में क्या है, consideration must necessarily be present, इसमें पास्ट वास्ट नहीं है, इसमें बस प्रेजेंट या फ्यूचर का कंसिडरेशन हो सकता है। तीसरा क्या कह रहा है कि the, the definition of consideration under section two D में गिवन है of the Indian contract does not specifically say that consideration must have some value but it is so. अब टू डी में कहीं भी नहीं बोला गया है कि कंसिडरेशन की कुछ वैल्यू होनी चाहिए। ओके, लेकिन अगर बात करें इंग्लिश लॉ की, consideration must have some value in the eye of law. इसमें बोला गया इंग्लिश लॉ में कि कंसिडरेशन की कुछ वैल्यू होनी चाहिए, अ, कानून के नज़र में, जो हमारे यहाँ भी जो, अ, अ, कोर्ट है वो फॉलो करती है, ठीक है। चलिए ये आपने पढ़ लिया दोनों के बीच में डिफरेंस। अब ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है जरा देख लेंगे इसको कि एग्रीमेंट, एग्रीमेंट विदाउट कंसिडरेशन, मैंने अब पहले ही बोला कि सेक्शन 25 पूछेगा आपसे। एग्रीमेंट मतलब कोई भी समझौता, कोई भी जो, अ, समझौता करा जा रहा है, एग्रीमेंट करा जा रहा है, वो बिना प्रतिफल के क्या होता है, शून्य होता है। Examine this statement and explain in exception. Exception भी पूछ रहा है, पहले तो कह रहा है कि इसको एक्सप्लेन करिए और दूसरा एक्सेप्शन भी पूछ रहा है कि बताइए इसके क्या-क्या अपवाद हैं, ठीक है। हिंदी में अगर देखें तो बिना प्रतिफल, विचार विमर्श नहीं, यहाँ लिखो, यहाँ लिखो बिना प्रतिफल, बिना प्रतिफल के समझौते शून्य हैं। हम्म, section 25 of Indian contract act कहता है, आप देख लेना। इस कथन की जांच करना है और इसके कुछ अपवादों को उपयुक्त उदाहरणों के साथ समझाना है। ओके, चलिए तो एग्रीमेंट, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्या कह रहा है, agreement without consideration is void. Consideration is a essential ingredient है कॉन्ट्रैक्ट करने का। ये मैंने शुरू में ही आपको बोला है कि एक आवश्यक तत्व है। जैसे कॉन्ट्रैक्ट बनाने के लिए ऑफर होना चाहिए, प्रपोजल हो, प्रपोजल होना चाहिए या ऑफर कह लीजिए, उसका एक्सेप्टेंस होना चाहिए, उसमें कंसिडरेशन होना चाहिए, ठीक है, तब जाके वो एग्रीमेंट बनता है। और फिर जो एग्रीमेंट इन्फोर्सेबल बाय लॉ होता है वो क्या बनता है, कॉन्ट्रैक्ट बनता है। तो ये कुछ इसेंशियल आवश्यक महत्वपूर्ण तत्व हैं क्या बनाने के लिए, कॉन्ट्रैक्ट या संविदा बनाने के लिए। तो वही कह रहा है कि कंसिडरेशन जो है एक बहुत महत्वपूर्ण इंग्रेडिएंट है, एक आवश्यक घटक है, क्या बनाने के लिए, संविदा या कॉन्ट्रैक्ट बनाने के लिए। और section 25, section 25 of Indian contract act provides that an agreement without consideration void. 25 क्या बोलता है सेक्शन इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का कि बिना प्रतिफल के जो, अ, संविदा करा जा रहा है, अ, जो एग्रीमेंट, जो समझौता करा जा रहा है वो शून्य है। ओके, चलिए अब इसके कुछ अपवाद देख लीजिए। अपवाद आपसे पूछा हुआ है, कह रहा है कि यह धारा तीन अपवाद बताती है जहां बिना प्रतिफल के समझौते किए जा सकते हैं। सेक्शन 25 तो बोल देता है कि ये जो है, आ, बिना प्रतिफल के कोई भी समझौता शून्य है, लेकिन इसका कुछ अपवाद भी है और वो ती-, तीन अपवाद है। तीन अपवाद क्या है, एक्सेप्शन, उसको देख लो। कोई भी अगर एग्रीमेंट किया गया है, agreement made on account of natural love and affection, मतलब, अ, प्यार, स्वाभाविक प्रेम भाव के या स्नेह के कारण अगर कोई समझौता कर रहे हैं तो उसमें कंसिडरेशन प्रतिफल ना भी रहे तो भी वो एग्रीमेंट जो है वो क्या होता है, वैलिड होता है, ठीक है ना। स्वाभाविक प्रेम स्नेह के कारण किया गया कोई भी समझौता है उसमें अगर कंसिडरेशन ना भी रहे तो भी वो समझौता जो है वो क्या होता है, वैलिड होता है, ठीक है। लेकिन वो कैसा होना चाहिए, आपका स्वाभाविक प्रेम या स्नेह जो भी आप दे रहे हैं राइटिंग में होना चाहिए, लिखा होना चाहिए, बोलने से काम नहीं होगा, रजिस्टर्ड होना चाहिए, ठीक है ना। और तीसरा made on account of natural, और उसमें लिखा होना चाहिए कि मैं स्वाभाविक प्रेम और स्नेह के कारण अपना जो ये प्रॉपर्टी है या जो भी चीज़ है इनको दे रहा हूँ, ठीक है ना, बिना किसी प्रतिफल के। ओके, चलो अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, इसका क्या कह रहा है, ए स्वाभाविक प्रेम और स्नेह के लिए अपनी बेटी, ए कोई व्यक्ति है, ठीक है ना, अपनी बेटी बी को क्या देता है, बी को रुपए देने का वादा करता है, एक हजार रुपया। ए बी से किया गया अपना वादा लिखित रूप में देता है और उसे पंजीकृत भी कराता है। यह प्रतिफल के अभाव में अमान्य नहीं होगा, नहीं होगा, ठीक है ना। अब ऐसा नहीं है कि बेटी को दे रहे हैं तो बेटी मेरा सेवा सत्कार करेगी, चाहे कुछ भी करेगी, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं ना दिया जा रहा है। लव और अफेक्शन के अवज में ही ये अपने बेटी बी को जो है वो क्या देता है, हजार रुपए देता है, लिख के देता है, पंजीकृत करा के देता है। तो इसको इस बेस पे शून्य घोषित नहीं कराया जा सकता कि इस एग्रीमेंट, इस समझौते में तो कहीं प्रतिफल है ही नहीं। तो ये एक अपवाद हो गया, ठीक। चलो इसमें एक केस भी है, राजलुखी देवी बनाम भूतनाथ मुखर्जी, इसको आप लोग एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। दूसरा जो अपवाद है वो क्या है कि promise to compensate wholly और in part of something voluntarily done, मतलब स्वेच्छा से किया गया काम है। अगर आप खुद ही काम कर रहे हो, मान लो आप को बहुत मन किया किसी संस्था में हो, हॉस्पिटल में जा करके किसी साफ सफाई या किसी भी तरह का काम, किसी को खाना खिलाने का काम, किसी भूखे का पेट भरने का काम, ऐसा किसी इंस्टीट्यूट में आप कर रहे हो, तो वो अगर आप काम स्वेच्छा से कर रहे हो, खुद से कर रहे हो, तो आपके अपनी सेवा के बदले में या फिर सर्विस के बदले में उनसे कुछ लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये कहीं से बोला नहीं जाएगा कि आपने क्यों नहीं प्रतिफल दिया या लिया, उनसे कुछ, कुछ दिया तो उनसे कुछ क्यों नहीं लिया, ठीक है ना, ऐसा कुछ आपके साथ नहीं होगा। और उस, उस समझौते में अगर प्रतिफल नहीं है तो वो समझौता क्या है, वैध नहीं होगा, ठीक है ना, वही चीज है। अब इसको इलिस्ट्रेशन से समझे तो ज्यादा समझ में आएगा। जैसे देखिए, A finds, A finds B's purse and gives it to him, B promise to give a rupees fifty, this is a valid contract. क्या कह रहा है, ए को बी का पर्स मिलता है और वह उसे दे देता है, ठीक है, दे देता है उसको पर्स, ए, ए जो है दे देता है बी का पर्स। बी ने, बी ने जो है वो ए को रुपए देने का वादा किया था पचास रुपया, यह वैध अनुबंध है, बिल्कुल वैध अनुबंध है, ठीक है। अनएक्सपेक्टेड चीजें थी, स्वेच्छा से करी गई थी, लेकिन क्या हुआ उसमें प्रतिफल तो था कि नहीं था। अब यहाँ पे देखो, अब ये भी नहीं है कि बिना प्रतिफल के अगर कुछ हो जाएगा, मान लो ये पैसा नहीं लेता, कुछ तो इसका सर्विस किया ना, इसको सामान वापस किया, मान लो इसमें प्रतिफल नहीं होता, मान लो ये इसके बदले में पैसा नहीं देता, तो क्या ये जो पर्स वापस किया है ये नहीं करता उसको, क्या प्रतिफल लेता उसको? नहीं। तो यहाँ भी प्रतिफल रहे ना रहे उससे कोई मतलब नहीं है, एक्सेप्शन में ये आ जाता है, समथिंग रिटर्न के लिए उसे प्रतिफल नहीं लेगा। अब यहाँ पे कह रहा है कि अगर कोई टाइम बार्ड है, क्या कह रहा है कि समय बाधित ऋण का भुगतान करने का वादा, अगर समय बाधित कुछ दिया हुआ है कि ठीक है मैं तुमको ये इतना पैसा दे रहा हूँ या जो भी कर रहा हूँ और तुम मुझे दस साल बाद बीस साल बाद जो है वो दे देना, तो ये क्या है, समय बाधित जो है भुगतान करने का वादा है। तो इसमें भी तुरंत जो प्रेजेंटेशन है यानी कि future consideration, sorry future consideration लागू नहीं होगा, ओके। लेकिन वो जो समय बाधित ऋण का वादा जो है वो किस पे होना चाहिए, राइटिंग में होना चाहिए, साइंड होना चाहिए दोनों पार्टी के द्वारा, और टू पे होली और इन पार्ट ये भी होने का वादा होना चाहिए कि हम पूरा बाद में पे करेंगे या पार्ट वाइज करेंगे, ये क्लियर लिखा होना चाहिए, ठीक है। तो ये जो है अपवाद में आता है ये तीन चीज। अब कह रहा है कि ए पर ब का बकाया है हजार, लेकिन ऋण सीमा अधिनियम वर्जित है। ए बी को रुपए का भुगतान करने के लिए लिखित वादे पर हस्ताक्षरित करता है, कर्ज के कारण पाँच सौ रुपए, यह एक अनुबंध है। क्या कह रहा है देखो, हिंदी का ट्रांसलेशन गलत कह रहा है कि A owes B rupees one thousand, ठीक है, ए का जो है बी पे बकाया हजार रुपए, but the debt is barred, लेकिन डेट जो है वो बार्ड है, सीमा, सीमा से वो बंधा हुआ है, ठीक है, by the limitation. A signs, A sign करता है और written promise to pay B पाँच सौ रुपये ऑन अकाउंट ऑफ डेट, मतलब डेट जो है वो उसको कितना चुका देगा, पाँच सौ रुपये उसके बदले में चुका देगा, और ये क्या है, कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है ना, कॉन्ट्रैक्ट है ये। तो इसमें भी कंसिडरेशन का वो अपवाद जो है आपको देखने मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे कंप्लीटेड गिफ्ट, पूर्ण उपहार अगर किसी को दिया जा रहा है, अगर आप किसी को उपहार ही दे रहे हो तो उपहार में कंसिडरेशन की क्या ज़रूरत है, ठीक है। तो ये कुछ आपको मिल जाएंगे एक्सेप्शन किसके, तो प्रतिफल के, जहाँ पे आपका प्रतिफल नहीं भी होता है, कंसिडरेशन नहीं भी होता है, तो भी आपका जो एग्रीमेंट है वो क्या होता है, वैलिड होता है। तो आज के लिए फिर इतना ही। आई होप आपको समझ में आई होंगी सारी चीज़ें। इन वीडियो लेक्चर को एक से दो बार देखें, आपको पूरी तरीके से तो नहीं लेकिन नब्बे परसेंट तो आपको समझ में आना ही चाहिए अगर आपने पहले रिकॉर्डेड लेक्चर जो है वो देखा है, ठीक है ना। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।